व्रत के अवसर पर मीठा खाना अत्यंत आनंददायक होता है और इस खास मौके पर एक लजीज और स्वादिष्ट व्रत रसगुल्ला खाने का मन करता है। यह मिठाई अनेक लोगों के व्रत उपवास दिनों में पसंद की जाती है और यह व्रत के नियमों के अनुसार बनाई जाती है, जिसमें मैदा और चीनी का उपयोग नहीं होता है। इसलिए आइए जानते हैं कि व्रत रसगुल्ला बनाने की विधि क्या है। व्रत रसगुल्ला रेसिपी। सामग्री: साबूदाना आधा कप, अरारोट का पाउडर एक बड़ा चम्मच, मिल्क पाउडर दो बड़े चम्मच, इलायची पाउडर आधा छोटी चम्मच, शक्कर चीनी एक कप, पानी दो कप, घी एक छोटी चम्मच, केसर कुछ कटी हुई पत्तियां सजाने के लिए। प्रक्रिया। एक, सबसे पहले साबूदाना को अच्छे से धो लें और उसे एक कटोरी में भीगने के लिए रख दें। भिगोई हुई साबूदाना को दो से तीन घंटे तक छोड़ दें ताकि वह फूल जाए। दो, भिगोई हुई साबूदाना को अच्छे से चावल के अनुसार ग्राइंडर में पीस लें, जिससे वह गूंथने में आसानी से गूंथ जाए। तीन, अब एक बड़े बर्तन में गूंथा हुआ साबूदाना, अरारोट का पाउडर, मिल्क पाउडर और इलायची पाउडर को मिला दें। इससे मिश्रण को मुलायम और सुंदर बनाया जा सकता है। चार, अब इस मिश्रण को छोटे-छोटे गोले बना लें और उन्हें हल्के से हाथों से पीट लें ताकि वे ठोस हो जाएं। पाँच, अब एक बड़े पतीले में शक्कर और पानी को मिलाकर उसे गर्म करें और चाशनी बना लें। जब चाशनी एक मापदंड तक गाढ़ी हो जाए तो उसमें गूंथे हुए साबूदाना के गोले डालें। छः, अब पतीले को ढककर धीमी आंच पर पंद्रह से बीस मिनट तक धीरे से पकाएं ताकि रसगुल्ले अच्छे से बन जाएं। इन्हें बारीक केसर और कटी हुई पत्तियों से सजाएं। सुगम शुभकामनाएं। व्रत रसगुल्ला तैयार है। आप इसे आसानी से अपने व्रत दिनों में बना सकते हैं। इस मिठाई का स्वाद आपको खुश करने के लिए प्रेरित करेगा और आपके व्रत के उपवास को और भी मधुर बना देगा। व्रत रसगुल्ला को सर्वांग सुंदर बनाने के लिए आप अपने परिवार और मित्रों के साथ इसे बांट सकते हैं और उनके चेहरों पर मुस्कान ला सकते हैं। इस मिठास भरे अनुभव के दौरान ध्यान रखें कि व्रत रसगुल्ला को विशेष समय में खाएं ताकि आपका उपवास सफल और प्रसन्नता से पूरा हो। व्रत रसगुल्ला को नमकीन या फल व्रत के साथ सर्वांग सुंदर तरीके से परिभाषित किया जा सकता है, जो आपको और भी खुशियों से भर देगा। इस विशेष अवसर पर मैं आपको और आपके परिवार को शुभकामनाएं भेजता हूं।
आपका व्रत सफलता, शांति और समृद्धि से भरा हो। इस व्रत के दिन भगवान आपको सभी दुखों से मुक्ति दें और आपके जीवन को सुखी बनाएं। साथ ही इस मीठे और प्यारे व्रत रसगुल्ला को बनाने के लिए मेरी तरफ से भी ढेर सारी शुभकामनाएं। आप और आपके परिवार के साथ यह स्वादिष्ट मिठाई खाने का आनंद उठाएं और एक दूसरे के साथ इस विशेष अवसर का आनंद लें। आपके व्रत रसगुल्ला बनाने का अनुभव सुंदर और सफल हो और यह मिठास भरा अनुभव आपके जीवन को हमेशा के लिए यादगार बना दे। ध्यान रखें, व्रत के नियमों का पालन करते हुए और सच्चे मन से बनाए गए रसगुल्ले का स्वाद दुनिया की किसी भी मिठाई से कम नहीं होता। शुभकामनाएं और आपके व्रत के दिन को खुशियों से भर दें। Har Har Mahadev.